सामून साहब, सलाम अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सामून साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त आप महकमा तालीम के रियासत जम्मू कश्मीर अर्स्टवाइल और यूटी के आप एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी हैं और चौदह तारीख को आपने एक सर्कुलर वन जिसे कहते हैं जारी किया है, जिसकी रूह से आपने प्राइवेट स्कूल्स जो हैं उनकी जो मैनेजमेंट है उनको माहाना ट्यूशन फ़ी कलेक्ट करने के लिए ऑथोराइज़ किया है। सामून साहब, आप जानते हैं कि स्कूल भी बंद हैं, यूनिवर्सिटीज़ बंद हैं, कॉलेजेस बंद हैं, प्रोफेशनल कॉलेजेस बंद हैं, तालीम कहीं पे नहीं हो रही जिसे कहते हैं, मसाजिद बंद हैं और मंदिर भी बंद है, इवन अल्लाह का घर भी जिसे कहते हैं वो बंद है जिसे कहते हैं। और इस वक्त महकमा तालीम ये कह रहा है कि माहाना जो फीस है, जो बच्चे जो हैं जो हैं उनकी फ़ीस जो है वो प्राइवेट स्कूल के जो मालिक हैं वो वसूल कर सकते हैं। मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि ये आर्डर हार्श है, खासकर कोविड 19 के इस ये जो महामारी के दौर में, जबकि मैंने आपको कहा कि लोगों को इस वक्त सबसे बड़ा जो जिसे कहते हैं कि जो इंटरेस्ट है कि वो उनकी जान कैसे बचे, और इस वक्त जबकि बच्चे, बूढ़े, जवान सभी लोग अपने घरों में कैद हैं, तो प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशंस की तरफ से उनकी रिप्रेजेंटेशन के ऊपर आपने अर्लियर इंस्ट्रक्शंस को मॉडिफाई किया और पेरेंट्स को ये कहा गया कि वो माहाना फीस जो है, ट्यूशन फ़ी, वो जमा कर सकते हैं। सामून साहब, हर एक आदमी की हैसियत जो है वो एक करोड़पति और एक लखपति जैसी नहीं है। आज आप देख रहे हैं इस देश में लोग पैदल जो हैं अपने गांव की तरफ निकल पड़े हैं, उनके पास पाँव में पहनने के लिए चप्पल नहीं है और हर एक शख्स के पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो मंथली ट्यूशन फ़ी जो है वो स्कूलों में पे कर सके। और किस किस्म की लेटर्स, कम्युनिकेशंस सोशल मीडिया पे पेरेंट्स को किस किस्म के मैसेजेस मैनेजमेंट की तरफ से जा रहे हैं, ये अगर आप चाहेंगे तो मैं आप तक पहुंचा सकता हूं या सोशल मीडिया में डाल सकता हूं। कुछ लोग बहुत गरीब हैं और मैं आपको इस्तदा करूंगा, आप भी बड़ी हम्बल बैकग्राउंड से आए हैं सामून साहब, हमें आपसे बड़ी तवक्को है।
और ख़ास तौर पर मैं आपको ये कहूँगा, हमारे पास कुछ ऐसे लोग हैं, ऐसे पेरेंट्स हैं जो कि प्राइवेट मुलाजिम हैं, जिनको दो दो तीन तीन महीनों से कोई तनख्वाह नहीं मिली, जो कि छुप छुपाते हुए जिसे कहते हैं लोगों से राशन लेकर गुजारा कर रहे हैं। और जो बड़े मुलाजिम हैं या जो सरमायादार हैं उनको तो फ़र्क नहीं पड़ता इसे कहते हैं। लेकिन मेरी आपसे गुजारिश है, जब भी आप इस किस्म के फैसले लेते हैं, पहले उन लोगों का ख्याल ज़रूर करें जो लोग इस वक्त जिसे कहते हैं जो सफ़ेद पोश लोग हैं, जो गरीब लोग हैं। और आपको मालूम है कि जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो इस टाइम उनकी जो स्प्रेड है वो throughout the length and breadth of this erstwhile state of Jammu and Kashmir है। हर एक माँ बाप को यही शौक है जिसे कहते हैं कि उसका बच्चा एक अच्छे स्कूल में पढ़े। जो हमारे सरकारी स्कूल हैं वो तो डोमेस्टिक सर्वेंट्स के लिए रह चुके हैं, हेल्प के लिए रह चुके हैं। तो हर एक माँ बाप यही चाहता है कि उसके बच्चे को अच्छी तालीम मिले। ये जो आपका ऑर्डर, जो सर्कुलर अभी आपका निकला है, ये अनजस्ट है, ये हार्श है। It is against the interest of students community है, it is against the interest of the parents also. मेरी आपसे ये गुजारिश है कि ये भी हालात नहीं रहेंगे। और मैं प्राइवेट स्कूल्स के ख़िलाफ़ भी नहीं हूँ, इसे कहते हैं माशाल्लाह कंट्रीब्यूट किया है प्राइवेट स्कूल्स ने। मैं खुद प्राइवेट स्कूल का प्रोडक्ट हूँ। I have utmost regards for my teachers and for the management of the private schools. लेकिन मेरी उनसे भी गुजारिश है कि वो थोड़ा सा सब्र तो कर लें, इसे कहते हैं उनके पैसे कहीं नहीं जाएंगे। और मैं आपसे फिर इस्तदा करूंगा कि दैट इन पब्लिक इंटरेस्ट, ख़ास तौर पर जब तक ये रिस्ट्रिक्शंस चल रही हैं कोरोना की, और जब तक जिसे कहते हैं कि ये लॉकडाउन की रिस्ट्रिक्शंस, और जब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके ऊपर अपना कोई स्टांस नहीं लेती, आप अपना जो सर्कुलर है उसको जिसे कहते हैं उसको नज़र सानी करें और पेरेंट्स को राहत दें। और जब तक कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके ऊपर कोई फाइनल वर्ड लेकर नहीं आती, तब तक आप अपने ऑर्डर को केप्ट इन अबेयंस में रखें। मेरी आपसे यही दरख्वास्त है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।